नमस्कार न्यूजब्लास्ट में आप सभी का बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ दिपिका सिंकार चले शुवात करेंगे न्यूजब्लास्ट फ़वरों वेश्व स्वास्ट दिवस आज है मुख्यमंत्री अशुक गहलोत ने प्रदेश वासियों को शुबकामना संदेश में मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा है चिकिट्सा के शेत्र में मॉडल स्टेट राजिस्थान बना है अब राजिस्थान में लागू हुआ स्वास्थ का स्वास्त के अधिकार की गारंटी देता है अब अपेक्षा है कि देश में हर नागरी को स्वास्त का अधिकार मिले तो विश्व स्वास्त दिवस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने ये संदेश दिया है और बताया है कि राजिस्थान पहला ऐसा राज्य है जहां पर स्वास्तिका कानूनी अधिकार लोगों को मिल रहा है तदेश वासियों को मुखेमंत्री ने सबसे पहले शुबकामे दी विश्व स्वास्ति दिवस की और उसके बाद अपने संदेश में कहा है लिखा है निशुलप स्वास्त ओऔर योजनाओं की गारंटी कानूनी मिल रही है चरंजीवी स्वास्त बीमा योजना में 25 लाग रुपे तक निशुलप इलाज मिल रहा है राजवासियों को निशुक दवा एवं जाच योधना निरोगी राजिस्तान अभियान चलाया जा रहा है COVID के बहतरिन प्रबंदन सहीव गाउं धानी तक मजबूत चिकित्सा सुविधा अब देश भर में Right to Health कानून लागू करने वाला पहला राज्य है राजिस्तान ये एक प्रगतिशिल कानून है जो सम्विधान के अनुच्छेद 47 और अनुच्छेद 21 के अरूप स्वास्त के अधिकार की गारंटी देता है अब अपेक्षा ये है कि देश में हर नागरिक को स्वास्त का अधिकार दे हाथ से निकला बेटा और रक्षा मंत्री एक अंचनी का बेटा अनिल भाजपा में शामिल कीजा केंद्रिय मंत्री पियुष गोयल की मौजूदगी में बीजेपी उन्होंने जॉइन की अनिल के बीजेपी में शामिल होने पर पिता एक अंचनी ने कहा है अनिल के भाजपा में शामिल होने के फैसले ने मुझे हर्ज किया है ये बहुत ही गलत फैसला है भारत का आधार एकता धार्मिक सथाव है 2014 में मोधी सरकार जब सत्ता में आई तब से धर्म निर्पेक्षुता को कमजोर कर रही है मैं मरते दम तक कॉंग्रेस में रहूंगा ये उनकी तरफ से कहा गया है जनवरी में केरल कॉंग्रेस के सोशल मीडिया कॉडिनेटर पद से स्तीफा दिया था पियम मोधी पर BBC की डॉक्युमेंटरी पर अनिल ने मोधी के सपोर्ट में ट्वीट किया था ट्वीट डिलीट करने का दबाव बनने पर अनिल ने कॉंग्रेस छोड़ दी तो आपको याद होगा BBC विवाद पूरे देश भर में भाजपा की तरफ से प्रदर्शन भी किया गया था अनिल के बीजेपी में शामिल होने पर एक अनिल ने अपनी प्रतिकरिया दी अनिल के भाजपा में शामिल होने के फैसले ने मुझे हर्ट किया है उन्होंने ये कहा ये बहुत ही गलत फैसला है भारत का अधार एकता धार्मिक सद्भाव है दोजार चौधा में मोदी सरकार जब सता में आई तब से धर्म निर्पेक्षता को कमजोर कर रही है मैं मटे दम तक कॉंग्रेस में रहूँगा एक अन्टनी की तरफ से कहा गया है साथ ही कहा है आपको बता दें कि जनवरी में केरल कॉंग्रेस की सोशल मीडिया कॉंडिनेटर पद से स्तीफा दिया गया था पिया मोदी पर बीबीसी की डॉक्यमेंटरी पर अनिल ने मोदी के सपोर्ट में ट्वीट किया था ट्वीट डिलीट करने का दबाव बनने पर अनिल ने कॉंग्रेस ही छोड़ दी और देकी सेवा भारती का जैपूर में राशित सेवा संगम है जांदोली केशव विध्या पीठ में आयोजित हो रहा है सेवा संगम संग के सर संग चालक डॉक्टर मोहन राव भागवत में शुभारं किया है आरेसिस के सरकारवह दत्तात्रे होस बोले समय संग पदादिकारी इस कारक्रव में मौजूद है बीजेपी प्रदेशा ध्यक्षु स्टीपी जोश्री नेता प्रतिपाक्षु राजेंदर राठोर उपनेता प्रतिपाक्षु डॉक्टर सतीश पूनिया सांसर दिया कुमारी भी इस संगम में मौजूद है और आपको बता दे कि राश्रिय सेवा संगम का हर पांच साल में आयोजनत होता है देश के सभी प्रांतों से सेवा कारे में जुटे प्रतिनेधी इस सेवा संगम में शामिल हो रहे हैं करीब 1000 संस्थाओं के 4000 से अधिक प्रतिनेधी शामिल हो रही है सेवा भार्ती, दक्षिता, स्वास्ते, कौशल विकास, महिला सशक्तिकरन, वन्चित, अभावग्रस्त, उपेक्षित और पीडित बंधों की सेवा भावी संस्था, संस्था का लक्ष हर व्यक्ति तक रोजगार पहुंचा कर उसे आत्म निर्भर बनाना है तो सेवा भार्ती का जैपूर में राश्टिय सेवा संगम का शुभारम मोहन भागवत ने कर दिया है, आपको बताएं कि तमाम लोग इस कारिक्रम में संगम में मौजूद हैं, आरेसेस के सर, कारवाह, दक्ता त्रेहोस, बोले, समयत संग, पदाधिकारी इसमें मौजूद है साथी साथ BJP प्रदेशा, धेक्ष सिती जोश्री, नेता प्रतिपाक्ष राजिंद्र राठोर, उपनेता प्रतिपाक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया, सांसर दिया कुमारी भी इस सेवा संगम में मौजूद हैं, राश्टिय सेवा संगम का हर पाथ साल में दरसर आयोजन हो देश के सभी प्रांतों से सेवा कारेक्रम में जूटे प्रतने दी इस सेवा संगम में शामिल हो रहे हैं करीब हजार संस्थाओं के 4,000 से अधिक प्रतने दी शामिल हो रहे हैं सेवा भार्ती दक्षता, स्वास्ते, कोशल विकास, महिला सशक्ती करंग, वन्चित, अभावग्रस, उपेक्षित और पीड़ बंधुरों की सेवा भावी संस्था है ये और संस्था का लक्ष हर व्यक्ति तक रोजगार पहुंचा कर उसे आत्म निर्भर बनाना है पॉंग्रस अध्यक्ति खड़गे से मिले नवजोत सिंह सिध्धु, मलीकारजुम खड़गे से मुलाकात कर उनका अशिरवाद लिया है नवजोद सिंग सिध्धू ने जो की हाल ही में जेल से छूटे है पॉंग्रेस नेता नवजोद सिंग सिध्धू ने खडगे की तारीफ करते हुए लिखावी है लिखा क्या है आपको बताएं कि नौ बार के विधायक तीन बार सांसद वन्चितों के लिए चैंपियन सचाई की आवाज विश्वस्नियता जिनका नाम मलिकारजू खडगे वर्ष्ट पॉंग्रेस नेता जैराम रमेश भी इस मुलाकात के दोरान मौजूद रहे हैं और मुलाकात के साथ-साथ नवजोद सिंग सिध्धू ने तारीफ भी मलिकारजू खडगे की की है मलिकारजू खडगे का नाकेवल उन्होंने आशिरवाद लिया है बलकि यहां पर उनके बारे में तारीफ करते हुए नवजोद सिंग सिध्धू नजर आए हैं उन्होंने लिखा है कि नौ बार के विधायर तीन बार के सांसत वंचितों के लिए चांपियन सच्चाई की आवाज विश्वस नियता जिनका नाम मलिकारजू खडगे यह तारीफ में श्रब्द लिखे गए हैं नवजोद सिंग सिध्धू की तरफ से आपको बताएं यह जो मुलाकात रही है बरिष्ट कॉंग्रिस नेता जैराम रमेश भी इस मुलाकात के दौरान मौजूद रहे परिटन निगम में धर्मिंद राठोड के पग फेरे से बदली फिजा परिटन निगम को मिले हैं चाट्सको करोड से अधिक के कारे मुख्यमंत्री की बजट घोष्टना को अमली जमा पहनाएगा परिटन निगम तरदेश में बनेंगे पांच अंतराश्री हिस्तर के गोल्फ कोर्स, कॉन्फरेंस और वेडिंग डेस्टिनेशन जैसे आयोजनों के लिए MICE सेंटर्स स्थापित होंगे पांच जिलों के साथ बांधों में एको अडवेंचर टूरिज्म साइट्स की विक्सित की जाएंगी आपको बताएं कि परिटन निगम ने तीनों कारेओं के लिए आमंत्रित की EOI 25 अप्रेल तक EOI मिलने के बाद जारी किये जाएंगे परिटन निगम में धर्मेंद्र राठोर के पग पेरे से फिजा बदली है आपको बताएं कि परिटन निगम को 700 करोड से अधिक के कारे मिल गए हैं मुख्यमंत्री की बजट घोशना को अमनी जमा पहनाएगा परिटन निगम प्रदेश में अब पांच अंतराश्टी इस्तर के गोल्फ कोर्स परेंगे और साथी साथ कॉन्फेंस और वेडिंग भी डेस्टिनेशन जैसे आयोजनों के लिए MICE सेंटर्स स्थापित किया जाएंगे पांच जिनों के साथ बांधों में इको अडवेंचर टूरिज्म साइट्स की विक्सिप की जाएंगी और परिटन निगम ने तीनों कार्यों के लिए आमंतर की EOI 25 अपर तक EOI मिलने के बाद वर्क ओर्डर भी जारी किया जाएंगे आई OCL पर इस साल मंडरा सकता है नेत्रत्व संकर जिहां संग्ठन में बोर्ड स्थर के तीन पद खाली है निदेशक फाइनेंस का पद पहले से रिक्ठ है जून 2023 में सेवा निवरत हो रहे है निदेशक पाइपलाइन DS नानावरे निदेशक R&D डॉक्टर SSV रामकुमार भी हो रहे जुलाई में ही रिटायर CMD श्रीकांत माधव वैद भी 31 अगत 2023 को IOCL को अलविदा कहेंगे और इसलिए गहराते संकट की बाद कही जा रही है संगठन में बोर्ड स्तर के तीम पद खाली है निदेशक फाइनेंस का पद पहले से ही खाली है लेकिन आगे आने वाले दिनों में भी कुछ पद खाली होने वाले है जून दोजाटेश में सेवा निवरत हो रहे है निदेशक पाइपलाइन डियेस नानावरे आपको बताए कि निदेशक आर एंटी डॉक्टर एस एस वी रामकुबार भी हो रहे है जुलाई में ही रिटायर CMD श्रीकांट माधव वैद भी 31 अगस्त दोजार तेइस को IOCL को अलविदा कही है अब हर महिने तय होंगे घरेलू नेट्रल गैस के दाम जी हाँ CNG और PNG शनिवार से सस्थी होगी सरकार ने फॉर्मूला दरसल बदला है केंद्रिय मंत्री मंडल ने CNG, PNG के दाम तैग करने के फॉर्मूले को मंजूरी दे दी है आपको बताएं कि गैस की कीमत को इंटरनेशनल मार्केट में क्रूज के इंडियन बास्केट से जोड़ा है फैसले के बाद कल से कम हो सकते हैं CNG और PNG के दाम और जिसकी दरकार आम लोगों को भी है PNG की कीमत में करीब 10 फीज़ी की कमी आने का अनुमान जताय जा रहा है वहीं CNG की कीमत करीब करीब 5-6 रुपे प्रतिकलो कम हो सकती है और ऐसा इसलिए क्योंकि जो नया फर्मूला लागू करने की बात कही जा रही है उसके मद्दे नज़र लोगों को राहत मिलने के आसार नज़र आ रहे हैं दरसल CNG और PNG शनिवार से सस्ती होगी ऐसे अनुमान लगाय जा रहे हैं आसार नज़र आ रहे हैं क्योंकि सरकार ने फर्मूला अपना बदला है केंद्रिय मंत्री मंदल लें CNG PNG के दाम ताय करने के नए फर्मूले को दरसल मंजूरी दे दी है अब गैस की कीमत को इंटरनेशनल मार्केट में फ्रूड के इंडियन बासकेश से जोड़ा गया है फैसले के बाद कल से कम हो सकते हैं CNG और PNG के दाम PNG की कीमत में करीब करीब 10 फीज़दी की कमी आने का अनुमान जताय जा रहा है तुम्हें अगर CNG की बात करें तो CNG की कीमत करीब 5-6 रुपे प्रतिकलो कम हो सकती है आगे बढ़ेंगे शिक्षक भर्ती पेपर लीक का मास्टर माइंड पुलिस के शिकनजे में है सारन को पेपर बेचने वाला शिक्षक अनिल ओफ शेर सिंग लीडा गिरफतार किया गया है SOG आज शेर सिंग को उदैपूर कोट में पेश कर रिमांड पड़ लेगी शेर सिंग को लेकर SOG की टीम जैपूर से उदैपूर के लिए रवाना कल देर शाम शेर सिंग को दिली से जैपूर लेकर SOG की टीम पहुंची काला हांडी से 40 किलोमीटर दूर भवानी पटनम के एक गांस से उसे दबोचा गया है एक निर्माना धीन सरकारी बिल्डिंग में मजदूरी का वो काम कर रहा था बढ़ी हुई दाड़ी मैले कपडों में शेर सिंग को पहचानने में चार घंटे लग गए शेर सिंग मीडा ने दिली पंजाब हर्याना उजयन में भी फरारी काटी है पाइल ट्रांसफर की आदेश होते ही शेर सिंग को सूचना मिली थी आपको बताएं कि शेर सिंग मीडा पर एक लाख रुपे का इनाम भोशिप किया गया था क्योंकि वो फड़ाद चल रहा था पेपर लिग मामले में कारवाई हुई है और ऐसे में कई इससे पहले गिरफतार ही हो चुकी है आपको बताएं कि शेर सिंग को लेकर एसोजी की टीम जैपूर से उदैपर के लिए रवाना कल देश शाम शेर सिंग को दिली से जैपूर लेकर एसोजी की टीम पहुंची थी काला हंडी से 40 किलोमेटर दूर भवानी पटनम के एक गाउं में उसे दवोचा गया है आपको बताएं कि एक निर्माना धीन सरकारी बिल्डिंग में मज़ूरी का वो काम करा रहा था छुपने के तमाम उसने हटकंडे अपनाए बढ़ी हुई दाड़ी मैले कपड़ों में शेर सिंग को हालंकि टीम को पहचानने में करीब करीब 4 घंटे लग दे शेर सिंग मीडा ने दिल्ली, पंजाब, हर्याना, उज्जेन में भी फरारी काटी है फाइल ट्रांस्वर के आदेश होते ही शेर सिंग को सूचना मिली थी शेर सिंग मीडा पर एक लाख रुपे का इनाम घोशित था जिसे गिरफतार कर लिया गया पर देश में सबसे सुरक्षित जम्मू कश्मीर में एक ठग का सेर सपाटा गुजरात के ठग किरण पटेल की जम्मू कश्मीर में गतविदियां 6 मईने में चार बार दोरे कई लोगों से मुलाकाथ अभिरासत में पुलिस के मुताबिक किरंट पटेल ने चार बार जम्मू कश्मीर की यात्रा की है हर बार तीन से पांच दिन तक जम्मू कश्मीर के दौरे करता रहा था किरंट पटेल राजिसान के त्रिलोग सिंग चोहान रहे ठग किरंट पटेल के साथ पुलवामा के डिप्टी कमिशनर बशीर उलहक चौधरी ने फ्री पास दिया ये जानकारी मिली है दो आईएस कई जूनियर अधिकारियों के साथ पटेल ने मुलाकात की और इस दोरान कई बड़े व्यापारियों से भी उसने मुलाकात की एक ठग जो की जम्मू कश्मीर का स सपाटा करता रहा गुजरात के ठग किरन पटेल उसका नाम है जो जम्मू कश्मीर में कई बार देखने को मिली 6 महीने में उसने चार बार दौरे कर लिए कई लोगों से मुलाकात कर ली अलग लोगों से मुलाकात वो करता रहा अब आखिर कार जाकर उसे हिरासत में लिया पुलिस के मताबिक किरन पटेल ने चार बार जम्मू कश्मीर की यात्रा की है हर बार 3-5 दिन तक जम्मू कश्मीर के दौरे करता रहा था किरन पटेल राजिस्तान के ठोक सिंग चोहां ठग किरन पटेल के साथ रहे ऐसी भी जानकारी है पुलवामा के डिप्टी कमिशनर बशीर उलहात चोधरी ने फ्री पास उसे दिया था दो आईएस कई जूनियर अधिकारियों के साथ पटेल ने मुलाकात की और इस दोरन कई बड़े व्यापारियों से भी किरन पटेल ने मुलाकात की राजसमा में कॉंग्रेस सांसर रजनी पटेल का निलंबन बढ़ा राजसभा सभापती जगदीब धनकर ने निलंबन को बढ़ाया आप मौनसून सत्र के पहले हफ्ते तक निलंबित रहेंगी पाटिल आपको बताएं कि रजनी पाटिल पर सदन की कारवाई रिकॉर्ड करने का आरोथ है साथी साथ सदन की कारवाही का वीडियो बना रही थी रजनी पाटिल आपको बताएं कि इसके बाद निलंबन की कारवाही उन पर की गए लेकिन निलंबन की कारवाही को बढ़ा दिया गया है राजिस सभा, सभापती, जगदीब धनकर ने उनका निलंबन बढ़ा दिया है अब मौन्सून सत्र के पहले हफ्ते तक पाटिल निलंबित ही रहेंगी रजनी पाटिल पर दरसल सदन की कारेवाही रिकॉर्ड करने का आरोप है और सदन की कारेवाही का वीडियो रजनी पाटिल बना रही थी इसके मद्दे नजर उनको निलंबित किया गया आब उनके निलंबन को आगे बढ़ा दिया गया है मुखे मंत्री अशोग गयलोग का संबेदन शील फैसला प्रशासन शहरों की संग अभ्यान में रियायत अब 30 सितम बतर स्टांप शूल्प फ्री होल्ड पट्टे ब्यास दरों में रियायत की मियाद को बढ़ाया गया है लीज मुक्ती प्रमाड पत्र हेतू शेश लीज राशी जमा कराने की भी छूट दी गई है क्रिशी भूमी पर बने आवासी बुखंडों को फ्री होल्ड पट्टे जारी किया जाएंगे अभ्यान के कारेव में सुगमत आएगी आमजन को राहत मिलेगी इससे दस साल की लीज राशी एक मुश्क जमा कराने पर फ्री होल्ड पत्टे तीन सो वर्ग मीटर तक के आवासी बुखंडों के लिए पत्टे मिलेंगे पांच रुपे प्रती वर्ग मीटर की प्रीमियम दर पर फ्री होल्ड पत्टे जारी होंगे मुख्यमंत्री का संवेदंशी लिये फैसला जिसे लोगों को राहत मिल सके इसके मद्दे नजर ये फैसला प्रशासन शहरों के संग अभ्यान में रियायत अब 30 सितंबर तक है दरसल स्टाम शुल्प फ्री होल्ड पट्टे ब्याजदरों में रियायत की म्याद को बढ़ा दिया गया है लीज मुक्ती प्रमार पत्रहेतू शेश लीज राशी जमा कराने की भी छूट मिली है साथी साथ क्रिशी भूमी पर बने आवासी भुखंडों को फ्री होल्ड पट्टे जारी किया जाएंगे अभ्यान के कार्यों में सुगमता आएगी आम जन को राहत मिलेगी इससे दस साल की लीज राशी एक मुश्ट जमा कराने पर फ्री होल्ड पट्टे मिलेंगे 300 वर्ग मीटर तक की आवासी भुखंडों के लिए पट्टे मिलेंगे पांच पर तती वर्ग मीटर की प्रीमियम दर पर फ्री होल्ड पट्टे जारी होंगे